Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, NEET 2024 की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। आप में से काफ़ी बच्चे डॉक्यूमेंट्स को लेकर एकदम रेडी बैठे हुए हैं कि मुझे NEET 2024 के फॉर्म्स फिल करने हैं, लेकिन एग्जामिनेशन Code को लेकर उनके मन में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन आ रही है। तो आज के वीडियो में NEET 2024 के Qualifying Examination Codes क्या-क्या हैं, आपके लिए कौन सा Code सूटेबल रहेगा उसके बारे में बताने वाली हूँ। बच्चों, NEET 2024 Form Filling के लिए आप लोगों को किन-किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, अगर उसके रिगार्डिंग भी आप लोगों को कंफ्यूजन है तो मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दी है। उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के pin comment section plus description में प्रोवाइड करा दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। अच्छा, पिछले सालों में कई बार ऐसा हुआ है कि NTA ने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में कुछ पॉइंट मेंशन करना स्किप कर दिया, गलती से मिस कर दिया, या फिर एडमिट कार्ड में वो कुछ पॉइंट गलत मेंशन कर देते हैं जिसका वो अपडेट करते हुए वापस से इन्फॉर्मेशन बुलेटिन या फिर एडमिट कार्ड अपलोड करते हैं। तो मुझे लगा इस बार की जब इन्फॉर्मेशन बुलेटिन रिलीज हुई, आपने भी देखा होगा काफ़ी इनकम्प्लीट सी लग रही थी, इनकम्प्लीट डिज़ाइन और कैटेगरी सर्टिफिकेट भी नहीं दिया हुआ था, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी नहीं दिया हुआ था। तो मुझे लगा शायद NTA से गलती हो गई होगी, ये बाद में इस चीज़ को अपडेट करेंगे। लेकिन फॉर्म फिल करते हुए अब मुझे रियलाइज हुआ है कि इस बार Form Filling के लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट मांग ही नहीं रहा है। तो जिन बच्चों ने मेरी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर NEET 2024 वाली वीडियो देख ली है, उसमें मैंने मेंशन करा है कि आप लोगों को कैटेगरी सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मुझे लगा NTA ने गलती से मिस कर दिया है बोलना, कुछ दिनों बाद वो वापस अपडेट करके बता देंगे। लेकिन इस साल कैटेगरी सर्टिफिकेट और एड्रेस प्रूफ अपलोड करने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। आप लोगों को काउंसलिंग के दौरान ये चीज़ें पूछी जाएंगी। तो आप लोगों को जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं, आप लोगों की passport, post card size photograph, signature, thumb and finger impression और वैलिड फोटो आइडेंटिटी प्रूफ, ये सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। Address proof and category certificates are not required during NEET 2024 Form Filling. ठीक है जी। दूसरी चीज़ मेरे बच्चों, काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने कुछ दिनों कुछ हफ्तों पहले ही NEET 2024 की फ्रेश प्रिपरेशन शुरू करी है। काबिले तारीफ है पहले तो आप लोग, आपके हौसले की मैं दाद देती हूँ कि अभी से आप लोग हिम्मत नहीं हार रहे हैं और खुद को एक और मौका देना चाहते हैं। तो आप लोगों के इसी मौके को बूस्ट करने के लिए, आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए PhysiCSWALLAH ने 45 डेज प्रिपरेशन प्लान के साथ 45 डेज Most Wanted for NEET नाम से फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology की बुक्स रिलीज करी है बच्चों। ये बुक्स NTA NMC latest syllabus based हैं और ये बुक्स 80-20 रूल पर बेस्ड हैं। 80-20 रूल कहता है कि 80% रिजल्ट आपका आता है 20% एफर्ट से। NEET में 80% क्वेश्चंस पूछे गए हैं 20% टॉपिक्स से और उन 20% टॉपिक्स पर ही ये बुक्स एम्फेसाइज करती हैं। इन बुक्स में आप लोगों को हर एक चैप्टर से topic wise quick revision notes मिलेंगे और हर एक टॉपिक के बाद आप लोगों को फिलअप्स भी दिए हुए हैं ताकि उन्हें फिल करते हुए आप लोग फटाक से चेक कर सके कि इस टॉपिक से रिलेटेड मुझे सच में सब कुछ समझ आ गया है या फिर नहीं आया है। जो क्वेश्चन बैंक वाला सेक्शन है वहां पर आप लोगों को NEET रेप्लिका नाम से एक सेक्शन मिलेगा जहां पर NEET में पिछले सालों में जिस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसी तरीके के NEET प्रोबेबल क्वेश्चंस दिए हुए हैं। इसी के साथ NEET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं।
NTA NMC latest syllabus based plus NEET के लेटेस्ट पेपर पैटर्न बेस्ड तीन मॉक टेस्ट पेपर्स भी प्रोवाइड कराए हुए बच्चों। तो 45 डेज में आपकी NEET की प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए आप लोग PHYSICSWALLAH की ये बुक्स यूज कर सकते हैं। इन बुक्स का अमेजॉन लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रही हूँ। चलिए अब NEET2024 के Qualifying Examination Codes के बारे में जानते हैं। एक एक कोड में आप लोगों को डिटेल में समझाऊंगी बच्चों। कोशिश रहेगी कि कोड्स के रिगार्डिंग आप लोगों के मन में कोई भी डाउट ना आए। सबसे पहले कोड 01, सिंपल सीधी भाषा में जितने भी बच्चे फ्रेशर स्टूडेंट्स हैं फॉर NEET2024, जो इस साल बोर्ड का पेपर भी दे रहे हैं, अभी फरवरी मार्च में जो बोर्ड का एग्जाम भी देने वाले हैं और इसी साल NEET का अटेम्प्ट भी दे रहे हैं, फर्स्ट अटेम्प्ट उनका NEET का होने वाला है, वो सभी बच्चे कोड 01 यूज करेंगे। ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट्स जिनका अभी तक बोर्ड एग्जाम हो रहे हैं या फिर होने वाले हैं, जिनका बोर्ड का रिजल्ट नहीं आया है, उन सभी का कोड है कोड 01। ठीक है जी, आप लोगों का बैच है 2023-2024 वाला बैच, कोड 01 यूज करेंगे। अब चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से हैं, आईएससी बोर्ड से हैं, स्टेट बोर्ड से हैं या फिर ओपन यूनिवर्सिटी से आपने बोर्ड का एग्जाम भर रखा है, डजेंट मैटर, आप लोग कोड 01 यूज करेंगे। अगर आप लोग PCM students with biology as an additional subject वाले बच्चे भी हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों का कोड कोड 01 होगा। बेसिक रिक्वायरमेंट है कि आप लोगों के ट्वेल्थ में physics, chemistry, biology plus English का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। चाहे ये Biology आपका मेन सब्जेक्ट है चाहे एडिशनल सब्जेक्ट है, डजेंट मैटर। अगर आप लोग फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो आप लोग कोड 01 यूज करेंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट आता है कोड 02। सिंपल भाषा में code 02 is for dropper students. अगर आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ पिछले साल, साल 2023 या फिर साल 2022, साल 2021, पिछले सालों में कभी ट्वेल्थ पास करी थी तो आप लोगों का कोड होगा कोड 02। और आप लोग ड्रॉपर स्टूडेंट्स कहलाते हो बच्चों। आप लोगों को गैप सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है, लेकिन ये गैप सर्टिफिकेट आप लोगों को Form Filling के दौरान अपलोड नहीं करना है। इस गैप सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट आप लोगों को होती है काउंसलिंग के दौरान। अच्छा, जितने भी ऐसे बच्चे हैं जो कि ऐसा अंडर ग्रेजुएट कोर्स कर रहे हैं जो कि मेडिकल स्ट्रीम से रिलेटेड, फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology वाली स्ट्रीम से रिलेटेड नहीं है, तो वो सभी बच्चे भी कोड 02 यूज करेंगे। सपोज कोई बच्चा क्लास ट्वेल्थ उसने पिछले सालों में पास करी थी और अभी एट प्रेजेंट वो BCA, BBA, BA, BTech ये सभी प्रोग्राम कर रहा है जहां पर कहीं भी केमिस्ट्री, Biology, फिजिक्स ये सब नहीं आता, तो भी आप लोग कोड 02 यूज करेंगे, क्योंकि आप लोगों के पास कोई भी Biology रिलेटेड सब्जेक्ट अपनी डिग्री के दौरान नहीं है। दूसरा, अगर आप लोग अपने फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में एडमिशन विड्रॉ कराते हुए NEET की काउंसलिंग अटेंड भी करते हैं तो आप लोगों को ड्रॉपर ही कंसिडर किया जाएगा। तो आप सभी बच्चे भी कोड 02 ही यूज करेंगे। Code 02 is for dropper students और नॉन मेडिकल बैकग्राउंड से जो लोग अंडर ग्रेजुएट कोर्स कर रहे हैं वो सभी बच्चे भी कोड 02 यूज करेंगे। आप सभी ड्रॉपर स्टूडेंट्स हैं। कोड 03 आता है कर्नाटका बोर्ड के वो सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने पिछले साल में ट्वेल्थ पास करी थी। अगर आप लोग कर्नाटका बोर्ड से हैं, प्री यूनिवर्सिटी कोर्स या फिर प्री डिग्री कोर्स आपने कर्नाटका बोर्ड से किया है, पिछले सालों में ट्वेल्थ पास कर ली है कर्नाटका बोर्ड से, तो आप लोग कोड 03 यूज करेंगे। आप लोग भी ड्रॉपर स्टूडेंट्स ही कहलाओगे बच्चों। तो अगर आपने कर्नाटका बोर्ड से पिछले सालों में ट्वेल्थ पास करी है, आप लोग Code 02 भी यूज कर सकते हो और Code 03 भी यूज कर सकते हो। Code 03 बस अलग से स्पेसिफाई कराता है कि आप लोग कर्नाटका बोर्ड से ही हैं, लेकिन आप लोग कर्नाटका बोर्ड के हो तो ड्रॉपर स्टूडेंट ही, तो you can also use Code 02। लेकिन अगर आप लोगों को मेंशन करना है कि हाँ भाई मैं कर्नाटका बोर्ड से ही हूँ, तो आप लोग Code 03 ही यूज करेंगे। काउंसलिंग के दौरान आप लोगों को भी अपने ड्रॉप ईयर सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। अगर आप लोग कर्नाटका बोर्ड से हैं और इस साल फ्रेशर स्टूडेंट हैं, आप लोगों के बोर्ड के एग्जाम चल रहे हैं, अभी तक बोर्ड का रिजल्ट नहीं आया है, तो आप लोग Code 01 यूज करिएगा। कर्नाटका बोर्ड के fresher students will be using Code 01। Karnataka board के dropper students can use either Code 02 और Code 03। नेक्स्ट आता है Code 04। बच्चों जितने भी बच्चे फॉरेन से एमबीबीएस करने की सोचते हैं, एमबीबीएस से पहले वो लोग एक एग्जामिनेशन देते हैं जिसे कि प्री प्रोफेशनल एग्जाम या फिर प्री मेडिकल एग्जाम कहा जाता है। अगर आप लोग फॉरेन से प्री प्रोफेशनल कोर्स या फिर प्री मेडिकल कोर्स कर रहे हैं तो आप लोगों का Code Code 04 होगा। और अगर आप लोग इंडिया में हैं और इंडिया से B M S, B H M S, B S C nursing या फिर बी फार्मा कर रहे हैं, इसके फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में है, आप लोगों का अभी तक ये कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप लोग Code 04 यूज करेंगे। ठीक है जी, आप लोगों को भी काउंसलिंग के दौरान गैप सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। BSc nursing, B pharma, BHMS, BMS वाले बच्चे Code 04 यूज करेंगे, काउंसलिंग के दौरान ड्रॉप ईयर सर्टिफिकेट यूज करेंगे। नेक्स्ट आता है Code 05। Code 05 उन सभी स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कि बीएससी के फर्स्ट, सेकंड या फिर थर्ड ईयर में भी है। थर्ड ईयर में क्यों? क्योंकि जब आप NEET के फॉर्म फिल कर रहे हो, आप लोगों के पास थर्ड ईयर की मार्कशीट मौजूद नहीं है कि मैंने थर्ड ईयर कंप्लीट कर लिया है। अगर आप लोगों का बीएससी की डिग्री पूरी नहीं हुई है तो आप लोग Code 05 यूज करेंगे। लेकिन मेक श्योर ये बीएससी कौन सी वाली बीएससी है जिसमें आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology में से कोई भी दो सब्जेक्ट पढ़े हुए हों और इसके साथ इंग्लिश भी पढ़ रहे हों। सपोज अगर आप लोग BSc life science simple BSc कर रहे हो जिसमें कि आप लोग Biology, इंग्लिश और केमिस्ट्री तो पढ़ते ही पढ़ते हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology में से कोई भी दो सब्जेक्ट आपके होने चाहिए आप लोगों की डिग्री के दौरान, प्लस इंग्लिश आप लोगों का सब्जेक्ट होना चाहिए। अगर आप लोग फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में हो तो आप लोग Code 05 यूज करेंगे। लेकिन अगर आप लोगों ने बीएससी पास कर ली है, कौन सी वाली बीएससी? ऐसी बीएससी जिसमें आप लोगों ने पूरे 3 साल में से किसी भी साल फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology में से कोई भी दो सब्जेक्ट पढ़े थे प्लस इंग्लिश पढ़ी थी और आप लोगों के हाथ में आपकी बीएससी की डिग्री है, फाइनल मार्कशीट आ गई है, तो आप लोग Code 06 यूज करेंगे। अगर आप लोग एमएससी कर रहे हैं, एमएससी के फर्स्ट ईयर में है या फिर सेकेंड ईयर में है, एमएससी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, तो भी आप लोग Code 06 यूज करेंगे। ठीक है, बस कंडीशन क्या है कि पीसीबी में से कोई भी दो सब्जेक्ट आपने अपनी डिग्री के दौरान पढ़े हुए होने चाहिए। लास्ट Code आता है Code 07, it is for foreign candidates, NRI students के लिए आप लोगों का Code 07 है। अब मैं फटाफट से सम अप कर देती हूँ बच्चों। Code 01 is for fresher student, चाहे आप किसी भी बोर्ड से क्लास 12 के बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, CBSE board, ISC board, state board, doesn't matter, किसी भी बोर्ड से हैं, इस साल बोर्ड एग्जाम में भी अपीयर हो रहे हैं, साथ साथ NEET में भी अपीयर हो रहे हैं, तो आप लोगों का Code है Code 01।
Code zero two is for dropper students. आपने पिछले सालों में ट्वेल्थ पास कर लिया है, आप लोग Code zero two use करेंगे। अगर कोई बच्चा है जिसने पिछले साल बीएससी में एडमिशन लिया था, लेकिन फिर एक सेमेस्टर या दो सेमेस्टर पढ़ने के बाद एडमिशन विड्रॉ करा दिया, वो कॉलेज ही नहीं जाता है, तो आप लोग भी Code zero two use करेंगे। Code zero three अगर आप लोग कर्नाटका बोर्ड से ट्वेल्थ पास हैं और ड्रॉपर स्टूडेंट हैं, तो आप लोग Code zero three use करेंगे। आप बच्चे कर्नाटका बोर्ड वाले बच्चे Code zero two भी यूज कर सकते हैं। Code zero four उन सभी बच्चों के लिए है जो कि फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर third year BSc nursing, BMS, BHMS या फिर बी फार्मा कर रहे हैं। अगर एट प्रेजेंट Form Filling के दौरान आप लोगों की ये डिग्री कंप्लीट नहीं हुई है, अभी भी ऑन प्रोसेस है आपकी डिग्री, अभी तक आप लोगों का कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, Code zero four use करेंगे। Code zero five BSc students के लिए है, पर ऐसी बीएससी कर रहे हैं जिसमें आप लोग अपनी डिग्री के दौरान फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology में से कोई भी दो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं प्लस इंग्लिश पढ़ रहे हैं। अगर आप लोग फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में है, आप लोगों के पास अभी तक अपनी फाइनल मार्कशीट नहीं आई है, फाइनल ईयर की मार्कशीट नहीं आई है, Code zero five use करेंगे। Code zero six BSc pass कर लिया आप लोगों ने, लेकिन किस सब्जेक्ट से बीएससी पास करी है, जिसमें आप लोगों ने अपने तीन साल में किसी भी एक सेमेस्टर में फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology में से कोई भी दो सब्जेक्ट पढ़े थे प्लस इंग्लिश आप लोगों ने पढ़ी थी। And code zero seven is for NRI students. दूसरी चीज बच्चों, अगर आप लोगों ने ओपन बोर्ड से ट्वेल्थ पास किया है, पिछले साल पास कर लिया है, ड्रॉपर कोड यूज करेंगे। ओपन बोर्ड से इस साल ट्वेल्थ दे रहे हो, Code zero one use करेंगे। Biology as an additional subject वाले भी NEET 2024 के लिए एलिजिबल हैं। अब इसके अलावा आप लोगों के मन में फिर भी कोई डाउट रहता है रिगार्डिंग एग्जामिनेशन कोड, तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। कोशिश करूंगी जितना जल्दी हो सके आप लोगों का डाउट का मैं रिप्लाई कर सकूं। और ना सिर्फ एग्जामिनेशन कोड के रिगार्डिंग, अगर NEET 2024 Form Filling के रिगार्डिंग आपके मन में कोई भी डाउट आ रहा है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मेंशन करो बच्चों, जल्द से जल्द आप लोगों के डाउट्स का आंसर देने की मैं पूरी कोशिश करूंगी। ठीक है, आप लोगों की NEET Biology की प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जितने भी फ्री रिसोर्सेज मैं प्रोवाइड करा रही हूँ, प्लीज उन्हें यूटिलाइज करिए। ये सब आप लोगों के लिए मैं कर रही हूँ बच्चों। जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन की एक्सप्लेनेटरी वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोडेड है। डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए NEET Biology short desi trick वाली वीडियोस अपलोडेड है। मैंने Biology के हर एक यूनिट की प्लेलिस्ट बना दी है, हर एक यूनिट के हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक को मैंने शॉर्ट्स के फॉर्म में एक्सप्लेन करा हुआ है। इसके लिए आप लोग मेरी ये वाली प्लेलिस्ट भी चेक करिएगा, यूनिट वाइज जो मैंने प्लेलिस्ट अपलोड करी है। मेरे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में लगातार जो क्वेश्चंस पूछ रही हूँ उनमें भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करिएगा। मेरा नया यूट्यूब चैनल मैंने ओपन किया है BIOLOGYATEASE Shorts नाम से, जहां पर मैं आप लोगों को Biology के हर एक चैप्टर से हर एक टॉपिक का क्विक रिवीजन कलरफुल नोट्स की फॉर्म में करा रही हूँ, तो उन नोट्स के जरिए आप लोग क्विक रिवीजन करिए। BIOLOGYATEASE Shorts यूट्यूब चैनल पर भी मैं आप लोगों को लगातार चैप्टर वाइज क्वेश्चंस पूछ रही हूँ कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में, तो आप लोग उन पोस्ट में भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करिए। मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE से भी जुड़िए, जहां पर आप लोगों को Biology के हर एक चैप्टर, हर एक यूनिट, Biology के फुल सिलेबस मॉक की PDFs completely free of cost मिल जाएंगी। NTA NMC कोई भी अपडेट रिलीज करता है तो, तो सारे नोटिसेस आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो ये है NEET 2024 के एग्जामिनेशन कोड। आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। कुछ भी डाउट अभी भी मन में है, mention it in the comment section of this video. Thank you so much for watching this video, and if you like it, make sure hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.